कहाँ तक सही है lalan singh के इस्तीफा देने की बात? क्या लोकसभा चुनाव तक रोक लिया गया lalan singh को? क्या 29 तारीख को होने वाला है बड़ा खेल? लालू प्रसाद यादव से मिलकर क्या खेल करने जा रहे हैं lalan singh? lalan singh से क्यों नाराज है nitish kumar? lalan singh के इस्तीफे में क्या है खेल? उपेंद्र कुशवाहा क्या बता रहे हैं lalan singh के इस्तीफे का राज? लालू प्रसाद से क्या वादा किया था lalan singh ने? आइए आपको बताते हैं क्या खेल है lalan singh और nitish kumar के बीच तनातनी का। lalan singh कैसे बनवा रहे थे tejashwi yadav को मुख्यमंत्री? आइए उपेंद्र कुशवाहा ने क्या राज बताया है lalan singh के इस्तीफे का, वो आपको बताते हैं। नमस्कार, मैं सुम्बिका गुप्ता और आप देख रहे हैं The News15. lalan singh के इस्तीफे की खबर के बीच आरएलजेडी मुखिया उपेंद्र कुशवाहा ने bihar की राजनीति में तूफान ला दिया है। उपेंद्र कुशवाहा का कहना है कि lalan singh लालू प्रसाद यादव से मिलकर राजद में जदयू का विलय कराने जा रहे थे। उपेंद्र कुशवाहा की बात पर यकीन करें तो lalan singh ने लालू प्रसाद यादव को आश्वासन दिया था कि वह tejashwi yadav को मुख्यमंत्री बनवा देंगे। उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि वे इस बात की भनक nitish kumar को लग गई थी। 29 तारीख को दिल्ली में राष्ट्रीय कार्यकारिणी में बैठक में lalan singh का इस्तीफा लिया जाना था। मामले में फंसता देख lalan singh ने nitish kumar को अपना इस्तीफा सौंप दिया। हालाँकि nitish kumar ने लोकसभा चुनाव तक lalan singh के अध्यक्ष पद पर बने रहने को कहा है। उपेंद्र कुशवाहा का कहना है कि 29 तारीख को दिल्ली में होने जा रही जदयू की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में इस मामले में कोई बड़ा फैसला हो सकता है। दरअसल मंगलवार सुबह लगभग 11 बजे bihar से जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष lalan singh के इस्तीफे की खबर मार्केट में आ गई। हालाँकि बाद में जदयू की ओर से इस बात का खंडन किया गया। lalan singh ने इस्तीफा की खबरों को बेबुनियाद और निराधार बताया। जदयू ने तो मामले को दबा दिया था, पर उपेंद्र कुशवाहा ने मामले को टुल दे दिया। उपेंद्र कुशवाहा ने lalan singh के इस्तीफे का राज खोला है। उपेंद्र राय ने जो बताया है कि वह nitish kumar को परेशानी में डालने वाले हैं ही। lalan singh nitish kumar के सबसे अधिक करीबी बताए जाते हैं। lalan singh के बारे में ऐसा कहा जा रहा है कि nitish kumar को धोखा देते हुए lalan singh लालू प्रसाद से सटते जा रहे हैं। lalan singh की रणनीति थी कि जदयू का राजद में विलय कराकर वह bihar की राजनीति में स्थापित हो जाए। लालू प्रसाद यादव के साथ मिलकर lalan singh nitish kumar को केंद्र की राजनीति में ढकेलने में लगे थे। लालू प्रसाद और lalan singh की राजनीति थी कि nitish kumar को इंडिया गठबंधन का संयोजक बनवाकर tejashwi yadav को bihar का मुख्यमंत्री बनवा दिया जाए। वह तो ऐन वक्त पर nitish kumar की lalan singh के इस षड्यंत्र की भनक लग गई और उन्होंने lalan singh से राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद लेने की रणनीति बना ली। फजीहत से बचने के लिए lalan singh ने 29 तारीख से पहले ही अपने पद से इस्तीफा दे दिया। बताया जा रहा है कि 29 तारीख को nitish kumar खुद जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष बन सकते हैं। दरअसल lalan singh और उपेंद्र कुशवाहा nitish kumar से बहुत करीबी रहे हैं। lalan singh और उपेंद्र कुशवाहा दोनों ही nitish kumar की कमजोरी और ताकत जानते हैं। तो आज के हमारी इस जानकारी में बस इतना ही। इसी के साथ देखते रहिए The News15. साथ ही वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।